बहुत बहुत स्वागत मेरी तरफ से भी और हमारे बहुत सीनियर साथी एडवोकेट श्री महमूद पराचा साहब की तरफ से और विकास कांगड़ा जी जो हमारे बहुत ही सोशल एक्टिविस्ट हैं, आप सबका बहुत बहुत स्वागत। साथियों, दो विषयों को लेकर आज ये PRESS CONFRENCE हम लोगों ने बुलाई। एक विषय है जो दिल्ली यूनिवर्सिटी में दौलत राम कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर रितु हैं, उनको जिस तरह से परेशान किया गया, सर्विस से निकाल दिया गया, एक उस विषय पर है। और दूसरा जो है, जो मेवात के कई बच्चे हैं जिनका केस चला था पटियाला हाउस कोर्ट में, स्पेशल कोर्ट में, और उनको आईएसआई के साथ में उनका संबंध बता के, आतंकवादी बता के बिल्कुल फर्जी मुकदमा बनाया गया था। अदालत ने उनको बरी किया और बहुत सख्त टिप्पणी की है कि पूरा मुकदमा झूठा, जिनसे संबंध बताया गया था ना वो कोई ऐसे व्यक्ति हैं और ना ही जो फोन कॉल्स वगैरह रिकॉर्ड बताई गई थी वो कहीं कुछ नहीं। तो उसके विषय में हमारे भाई महमूद पराचा जी वो बताएंगे, लेकिन डॉक्टर रितु के विषय में मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहता हूं। देखिए, डॉक्टर रितु बहुत ही अच्छी प्रोफेसर, साइकोलॉजी की प्रोफेसर हैं, दौलतराम कॉलेज में, दिल्ली यूनिवर्सिटी कैंपस में, आप जानते हैं लॉ सेंटर के बिल्कुल सामने। लेकिन एक व्यक्ति का अपना रहने सहने का ढंग होता है, जीने का एक तरीका होता है, और अगर वो व्यक्ति शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब्स या ओबीसी, मतलब गरीब तबके से दबे कुचले वर्ग से आया हो, तो बहुत लोगों को वो चीजें हजम नहीं होती। उनके साथ में वही हुआ। हम लोग बाबा साहब को मानने वाले हैं और बाबा साहब जिस तरह से रहे, सूट बूट में हमेशा शान से रहे, हम लोगों का वही तरीका है। डॉक्टर रितु भी ऐसी रहती। यही चीज उस प्रिंसिपल को पसंद नहीं आती। वो कहती है कि तुम शेड्यूल कास्ट हो ही नहीं सकते। मतलब उनके रहने सहने के ढंग से, उनके बोलचाल के ढंग से, बहुत फ्रिक्वेंटली इंग्लिश बोलती हैं, बहुत बेहतरीन तरीके से, अपने विषय में उनको मास्टरी है, बच्चे उनको बहुत लाइक करते हैं। सब्जेक्ट मास्टरी होने के बच्चों को तो क्या चाहिए भाई, पढ़ाने वाला अच्छा होना चाहिए। यही चीज उसको पसंद नहीं, जो जेलेसी होती। और दुर्भाग्य यह है कि वो भी जेलेसी एक औरत को, एक महिला को है, जिसको भी अधिकार बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने दिए संविधान के माध्यम, उसको जेलेसी है और एक औरत से।
और वो भी जातिगत आधार पर, सबसे जो घिनौनी बात है। सो उनको निकाल दिया गया। लगातार संघर्ष करते रहे, यूनिवर्सिटी में किसी ने नहीं सुनी, रजिस्ट्रार ने नहीं सुनी, वाइस चांसलर ने नहीं सुनी, सब जगह संघर्ष करते करते आखिर अब हमें सफलता मिली कि जो दौलत राम कॉलेज के जो प्रिंसिपल है उनके खिलाफ SC/ST act में FIR launch हो गई। और केवल SC/ST act में नहीं है, जो कागज उन्होंने फॉर्ज कागज बनाए, ये आप मेरे हाथ में पेपर देख रहे हैं, ये बच्चों की तरफ से उसने लिखवाया है और बच्चों की तरफ से हेडिंग दे रखा है कि अनवर्दी उनका जो है बिहेवियर है, और 35 बच्चों का इस पर सिग्नेचर कराया। ये बच्चे ही नहीं है, सब नकली। सो ये सारी चीजें कानून के हिसाब से सेक्शन 467 में, जिसमें कम से कम 10 साल की सजा है, ये उसके अंतर्गत आता है। तो ये भी सेक्शन दौलत राम कॉलेज के जो प्रिंसिपल है उनके खिलाफ लिखा है, लगा है। SC/ST act में सेक्शन 3U और इसके अलावा सेक्शन 327 ये लगे हैं। इसके अलावा 467, 468, 471, 120B, और केवल वही नहीं, रजिस्ट्रार के खिलाफ भी, क्योंकि वो भी उसमें सब शामिल है। लेकिन आप देखिए कि पुलिस की तानाशाही देखिए, यूं कहें कि किस तरह से केस को खत्म करते हैं। अभी आपने देखा होगा कि प्रोफेसर ratan lal जी, उनके खिलाफ एक बिल्कुल फर्जी केस जो ज्ञानवापी मस्जिद में शिवलिंग को लेकर उन पर किया गया, बिल्कुल फर्जी, सेक्शन 153A में जो किया गया है, उसमें उनको FIR करके अरेस्ट भी कर लिया पुलिस ने, जबकि उसमें 3 साल की सजा और 7 साल की सजा के लिए तो मैं समझ आज की तारीख में परमिशन लेनी पड़ती है। फिर भी कोर्ट ने भी कह रखा कि 7 साल तक अगर किसी में सजा है तो यूं ही एकदम गिरफ्तार ना करो। लेकिन क्योंकि वो शेड्यूल कास्ट हैं, दबते नहीं हैं, खुल के हर बात रखते हैं अपने, और बिल्कुल ऐतिहासिक तथ्यों पर, ऐतिहासिक साक्ष्यों पर, फैक्ट्स एंड फिगर के साथ अपने जो सारी बातें रखते हैं, उसमें भी वही था। लेकिन उनको हजम नहीं होती और वो दबाव बनाना चाहते हैं कि ये किस तरह से मुखर होके शेड्यूल कास्ट के लोग, शेड्यूल ट्राइब्स के लोग, माइनॉरिटी के, ओबीसी के लोग मुखर होके कैसे बोल सकते हैं जैसे उनके बाप का राज है। सो उनको गिरफ्तार किया गया जिसमें मात्र 3 साल की सजा है। और इसमें जैसे अभी मैंने सेक्शन आपको पढ़ के बताया 467 10 साल की सजा है, SC/ST act, उसमें तुरंत गिरफ्तारी होनी चाहिए और 1 महीने तक इसमें बेल नहीं है। ACP rank का व्यक्ति इसकी इन्वेस्टिगेशन करता है, ताकि गिरफ्तार उसको इसलिए किया जाता है कि ताकि सबूतों के साथ छेड़छाड़ न करे, उन्हें मिटावे नहीं। लेकिन FIR जब से हुई है, 3 दिन हो गए हैं, बावजूद इसके अभी उसे गिरफ्तार नहीं किया गया। तो क्या पुलिस और प्रशासन दौलतराम कॉलेज के प्रिंसिपल को और रजिस्ट्रार को, इन सबको जो सबूत उनके खिलाफ हैं, उन सारे सबूतों को मिटाने के लिए समय दे रहे हैं?
इससे यही नजर आता है। तो ये जो सारी चीजें हैं, आपके माध्यम से हम उनको कहना चाहते हैं पुलिस प्रशासन को कि ये जिस तरह की भी चीजें की जा रही हैं और मुलजिमों को बचाने की, सबूतों को मिटाने की जो साजिश की जा रही है, ये बंद करें और तुरंत दौलतराम कॉलेज के प्रिंसिपल को अरेस्ट करें। नॉन बेलेबल ऑफेंस है, कहीं किसी भी तरह की रियायत उनको नहीं दी जानी चाहिए। और वैसे भी दिल्ली यूनिवर्सिटी में, जो सेंट्रल की यूनिवर्सिटी है, दिल्ली राजधानी है, एक महिला इस तरह का जातिगत भेदभाव करे और इतना बुरा व्यवहार करे एक महिला के साथ में, मैं समझता हूं दुनिया को सबक मिलना चाहिए। इस देश के उन लोगों को जिनकी जातिवादी मानसिकता है, एक करारा सबक उन्हें मिलना चाहिए, उसको अरेस्ट करना चाहिए तुरंत। अगर नहीं करेंगे, जल्द से जल्द उसे अरेस्ट नहीं किया गया तो हम लोग बहुत बड़ी संख्या में दिल्ली यूनिवर्सिटी के सामने प्रदर्शन करेंगे। रुकने वाले नहीं हैं हम लोग, कभी कोई ये सोचता हो। सो हम लोग पूरा समाज इकट्ठा होकर जितने भी सोशल वर्कर हैं सब वो करेंगे। और साथ साथ यही मैं ये भी डिमांड करना चाहूंगा कि प्रोफेसर ratan lal जी के खिलाफ जो मुकदमा दर्ज किया गया है उसे तुरंत खत्म किया जाए, उसमें फाइनल रिपोर्ट लगा के, कैंसिलेशन रिपोर्ट लगा के उसको खत्म किया जाए।